दोस्तों, भगवान ना करे कि अगर गवर्नमेंट की एक ऐसी स्टेटमेंट आ जाती है कि इंडिया के अंदर क्रिप्टो करेंसी बैन है, तो दोस्तों आप लोग क्या करोगे? मेरा तात्पर्य इस वीडियो को बनाने का ये नहीं है कि मैं आपको पैनिक करूं, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आज के बाद आपको ऐसी कोई भी चिंता नहीं सताएगी जिसके अंदर Crypto Ban को लेके आपको अपना क्रिप्टो बेचना पड़े या आपको अपने क्रिप्टो के साथ पैनिक में आके उसको सेल करना पड़े। और इस वीडियो के अंदर पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को मैं देने वाला हूं। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल MLM GuruKul के ऊपर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। हम यहां पर क्रिप्टो करेंसी से लेके MLM तक की हर एक वीडियोस लेके आते रहते हैं जिसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच जाएगी। दोस्तों, हाल ही के अंदर अभी अभी न्यूज़ आई है, पहले हम उस पर चर्चा कर लेते हैं कि चाइना ने क्रिप्टो को बैन कर दिया है और इसी वजह से बिटकॉइन के प्राइस के अंदर काफ़ी ज़्यादा गिरावट दिखाई दी है। लेकिन टॉपिक आज का ये है कि अगर बाय चांस इंडियन गवर्नमेंट ये बोल दे कि जो क्रिप्टो है वो इंडिया के अंदर बैन है। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिमाग के अंदर एक बात फिट करना चाहता हूं कि क्रिप्टो को बैन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये एक डिसेंट्रलाइज करेंसी है बिटकॉइन जो है, और इसको बैन करना ये किसी सरकार के या किसी गवर्नमेंट के हाथ में नहीं है कि इसको बैन किया जाए। लेकिन जो इंडियन एक्सचेंज है, जैसे ही मैंने यहाँ पर WazirX ओपन कर रखा है, इसको बैन जरूर किया जा सकता है, यानी कि इसके अंदर जो लेन देन है आईएनआर का वो बैन किया जा सकता है। और इसका solution क्या है, क्योंकि पैसा आपका है, किसी के बाप का नहीं है, और आपका पैसा आप तक रहे, इसीलिए मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूं। तो दोस्तों, यहां पर आप अपने पैसे को किस तरह सेफ रख सकते हो इन फ्यूचर के अंदर कभी ऐसी न्यूज़ परमात्मा ना करे आए, लेकिन आए तो आप कैसे इसके लिए पहले से आपकी तैयारी होनी चाहिए। तो आपको तैयारी किस तरह करनी है, सबसे पहले तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जितनी भी इंडियन एक्सचेंज है, जैसे WazirX है, जेपे है, कॉइन स्विच है, या जितनी भी जो भी आप यूज़ कर रहे हो, आप कोशिश करो कि आप अपना फंड जो है, जब भी ऐसी कभी न्यूज़ आए तो आप अपना फंड जो है बाइनांस के ऊपर, जो कि मोस्ट ट्रस्टेड इंटरनेशनल एक्सचेंज है, इसके ऊपर ट्रांसफ़र करो, या आप अपना जो है ट्रस्ट वॉलेट के अंदर जो फंड है वो इसको यहाँ पर लेके आओ। अब क्वेश्चन मार्क ये आता है कि मान लीजिए WazirX के अंदर आपके पास काफ़ी सारी क्रिप्टो करेंसीज के अंदर पेमेंट पड़ा है, मान लीजिए एथेरियम में पड़ा है, यूएसडीटी में है, बीटीसी में है, रिपल में है, तो आप इन सारी करेंसी को एक सिंगल कॉइन में कन्वर्ट करें, कन्वर्ट करके आपको इंटरनेशनल एक्सचेंज के ऊपर शिफ्ट कर देना है। अब ऐसे करने से क्या होगा, मान लीजिए अगर WazirX को यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट बैन कर सकती है, लेकिन बाइनांस या ट्रस्ट वॉलेट, ट्रस्ट वॉलेट तो एक डिसेंट्रलाइज वॉलेट है, इसको कभी बैन नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों आपका फंड जो है, आप ऐसी न्यूज़ कभी भी आती है आप अपने फंड को सेल आउट ना करके आप ये ट्रिक अजमा, अजमा सकते हैं। अब उसके बाद आती है बारी कि मान लीजिए आपने यहाँ पर फंड तो यहाँ पर ले लिया, लेकिन ज़रूरत जो है वो है आईएनआर की। तो दोस्तों यहाँ पर जो इंटरनेशनल एक्सचेंज है वो पी टू पी ट्रांजैक्शन भी करवाती है, यानी कि मेंबर टू मेंबर यहाँ पर ट्रांजैक्शन करके आप अपना फंड जो है आईएनआर के अंदर कन्वर्ट भी कर सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारे रास्ते हैं जिसके ज़रिए आप अपना फंड जो है आईएनआर में कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट यहाँ तक ही सीमित रहने वाली है कि वो वजीरेक्स के अंदर, जैसे अभी बैंक्स का इशू चल रहा है कि बैंक जो है वो वजीरेक्स के अंदर आ, अपना जो फंड डिपॉजिट या विड्रॉल के अंदर वो इशू कर रहे हैं, तो यहाँ पर मैक्सिमम जो है इतना ही प्रॉब्लम हो सकता है कि बैंक्स का यहाँ पर जो है वो ख़त्म हो जाए। तो जैसे आ, कुछ टाइम पहले की बात करें तो यहाँ पर जेपे ने भी यही काम किया था। 2017 के अंदर जेपे के अंदर बैंक ट्रांजैक्शन रोक दी गई थी। उसके बाद जेपे ने क्या किया, इंडिया से अपना ऑफिस फॉरेन कंट्री के अंदर ले जाके वहाँ शिफ्ट किया और वहाँ से वो काम करते रहे। तो दोस्तों भविष्य के अंदर ऐसी कोई भी नौबत आती है तो आप लोगों को बाइनेंस के अंदर आपका अकाउंट होना चाहिए। अगर आपका बाइनेंस के अंदर अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं लिंक दे रहा हूं, उस लिंक पे जाके अपना अकाउंट क्रिएट करें और उसके बाद अपनी केवाईसी करें और स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखें और अपना फंड आप वहां पर इन इमरजेंसी केस में भेज सकते हैं। लेकिन हाल फिलहाल ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है तो आप अपना फंड जो है जहां पर भी आपका पड़ा है वहां पर आप अपना फंड के साथ जो भी कॉइन बाय सेल करना चाहो वो कर सकते हो। लेकिन ये जो मैंने आपको ट्रिक बताई है ये ट्रिक है इमरजेंसी के कारण, ताकि कभी भी ऐसी कोई न्यूज़ मिले जिसके अंदर ये लिखा हो कि भारत के अंदर, जैसे ये एक मैं खोल रखा है कि भारत के अंदर crypto currency trading, mining, transfer, holding को माना जाएगा अपराध। अब ऐसी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट आती है तो उस टाइम आप अपना फंड को कैसे सिक्योर कर सकते हो। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी और अगर आपको पसंद आई है तो डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही वीडियो मैं भविष्य के अंदर आप लोगों के लिए लेके आता रहूँ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद, जय हिंद।